हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है create ActiveCampaign contact and registrant in GoToWebinar for webhook response. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ये समझेंगे कैसे आप ऑटोमेटिकली Webhook की मदद से ActiveCampaign में कॉन्टैक्ट क्रिएट कर सकते हैं और gotowebinar में एक Registrant को क्रिएट कर सकते हैं। जी हाँ, ये पॉसिबल है। आप ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, जो कि एक अमेजिंग इंटीग्रेशन सॉफ्टवेयर है। अब जानते हैं प्रोसेस कैसे वर्क करता है। तो जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं, ट्रिगर में हम लेंगे webhook by Pabbly, action step में हम लेंगे ActiveCampaign और gotowebinar. तो दोस्तों पूरे ऑटोमेशन में क्या होगा, जब भी आपको कोई रेस्पॉन्स रिसीव्ड होगा किसी भी पर्टिकुलर एप्लीकेशन से जो Webhook सपोर्ट करती हो, तो ऑटोमेटिकली एक कॉन्टैक्ट ऐड हो जाएगा ActiveCampaign में और एक Registrant क्रिएट हो जाएगा हमारे gotowebinar एप्लीकेशन में। तो दोस्तों अगर आप भी ये प्रोसेस सीखना चाहते हैं तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरी स्क्रीन पे।
ओके फ्रेंड्स, तो ये है Pabbly का लैंडिंग पेज और आप इस पेज पे आ सकते हैं सिंपली आपके ब्राउज़र में टाइप करके pabbly डॉट कॉम। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है साइन इन का ऑप्शन, दूसरा है sign up for free option. तो अगर आप एक न्यू यूज़र हैं तो आपको क्लिक करना है साइन अप फॉर फ्री वाली बटन पे और आप आपका अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं केवल दो मिनट में। मैं क्लिक करूँगा साइन इन वाली बटन पे क्योंकि मैं एक एग्जिस्टिंग यूज़र हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है Pabbly Connect वाले डायलॉग बॉक्स में, क्लिक करना है एक्सेस नाउ और आप आ जाएंगे Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे। यहाँ पे आपको राइट हैंड साइड पे एक बटन दिखेगा क्रिएट वर्कफ्लो का, उस पर आपको क्लिक करना है। तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है एंटर वर्कफ्लो नेम here. तो दोस्तों बेसिकली हमको यहाँ पे हमारी वर्कफ्लो को कोई नाम देना है। लेट्स से मैं मेरी वर्कफ्लो को अभी नाम देना चाहता हूँ webhook to ActiveCampaign and gotowebinar. तो दोस्तों यही हमारा ऑब्जेक्टिव है, आप आपके हिसाब से कोई भी नाम दे सकते हैं आपकी वर्कफ्लो को यहाँ पे। उसके बाद आपको क्लिक करना है क्रिएट वाली बटन पे और आप आ जाएंगे दोस्तों ये वाली स्क्रीन पे। यहाँ पे आपको दो इंपॉर्टेंट मॉड्यूल समझना है जो हमारे ऑटोमेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इनका नाम है ट्रिगर और एक्शन। तो दोस्तों ट्रिगर बोलता है व्हेन दिस हैपन, जिसका मतलब होता है जब ऐसा हो। तो एक्शन बोलता है डू दिस, तो ऐसा कर दो। तो बेसिकली ट्रिगर हमारे ऑटोमेशन को स्टार्ट करता है और एक्शन में हम वो पर्टिकुलर एक्शन परफॉर्म करते हैं जो हम करवाना चाहते हैं हमारी ऑटोमेशन में। तो यहाँ पे आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है और इधर पर आपको एक्शन एप्लीकेशन चूज़ करना है। तो सबसे पहले हम ट्रिगर वाली स्टेप में काम करेंगे। इधर पर हम चूज़ करेंगे Webhook का और नीचे आप देख सकते हैं हमको एक Webhook यूआरएल मिल गया है। अब दोस्तों Webhook यूआरएल की मदद से आप कोई सी भी एप्लीकेशन को Pabbly Connect में कनेक्ट कर सकते हैं, यह एज अ ब्रिज की तरह काम करता है। और इसी Webhook यूआरएल की मदद से हम जॉट फॉर्म और Pabbly Connect के बीच में एक कनेक्शन बिल्ड करेंगे। तो दोस्तों मेरे यूज़ केस में मैं जॉट फॉर्म यूज़ कर रहा हूँ, आप आपके हिसाब से कोई भी अनदर फॉर्म बिल्डर एप्लीकेशन भी चूज़ कर सकते हैं, जैसे कि गूगल फॉर्म्स या फिर विक्स, ये भी फॉर्म बिल्डर एप्लीकेशन है, वो भी आप चूज़ कर सकते हैं। और आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि वो एप्लीकेशन Webhook सपोर्ट करती हो, ठीक है। हमारे यूज़ केस में हम जॉट फॉर्म का यूज़ कर रहे हैं। अब इस Webhook यूआरएल की मदद से हम जॉट फॉर्म और Pabbly Connect के बीच में कनेक्शन बिल्ड करेंगे, जिसकी मदद से हम यहाँ पे एक रेस्पॉन्स कैप्चर कर पाएँ। तो सबसे पहले इस Webhook यूआरएल को मैं यहाँ से कर लेता हूँ कॉपी और नीचे देख सकते हैं अब आप शो हो रहा है waiting for webhook response. Note में लिखा है now log in to the application where you have added the webhook URL and do a test submission record so that the data can be recorded here in the webhook response. तो दोस्तों इसका मतलब ये है, सबसे पहले हमें Webhook का सेटअप करना है, मतलब हम जॉट फॉर्म और Pabbly Connect के बीच में कनेक्शन बिल्ड करेंगे और उसके बाद हम जॉट फॉर्म में जो टेस्ट सबमिशन करेंगे, बेसिकली हम जो फॉर्म फिल करेंगे उसका रेस्पॉन्स हमको Pabbly Connect में कैप्चर हो जाएगा, ठीक है। तो मैं आपको ले चलता हूँ जॉट फॉर्म पे।
अगर आपके यूज़ केस में आप जॉट फॉर्म यूज़ कर रहे हैं तो आपको ये प्रोसेस कुछ इस तरह करना है। आप जो भी फॉर्म यहाँ पे क्रिएट करेंगे जॉट फॉर्म में वो आपको यहाँ पे शो होता है। आपको ये फॉर्म चूज़ कर लेना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं कॉन्टैक्ट फॉर्म में काम करना चाहता हूँ तो मैं एडिट फॉर्म पे क्लिक करूँगा और उसके बाद आपको जाना है सेटिंग्स वाले ऑप्शन में, फिर आपको क्लिक करना है इंटीग्रेशंस पे। उसके बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है वेबहुक्स, ओके। और यहाँ पे आपको ऐड वेबहुक में ये पर्टिकुलर webhook यूआरएल डाल देना है जो आपको Pabbly Connect से रिसीव हुआ है। तो हमने इसको यहाँ से कर लिया कॉपी और सिंपली हम यहाँ पे इसको कर देंगे पेस्ट। इतना करने के बाद दोस्तों आपको क्लिक करना है कंप्लीट इंटीग्रेशन पे और आप देख सकते हैं यहाँ पे integration ready, you have you have successfully created your integration. इसका मतलब ये है हमने जॉट फॉर्म और Pabbly Connect के बीच में कनेक्शन बिल्ड कर लिया है। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, हमने webhook यूआरएल से जॉट फॉर्म और Pabbly Connect के बीच में कनेक्शन बिल्ड कर लिया। अब हम एक टेस्ट सबमिशन करेंगे जॉट फॉर्म में जिसकी मदद से हमको Pabbly Connect में रिस्पॉन्स रिसीव हो। मैं आपको ले चलता हूँ जॉट फॉर्म पे और इधर पर फिर आपको जाना है पब्लिश वाले ऑप्शन पे और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमको फॉर्म की लिंक मिल गई है। इसको हम न्यू टैब में ओपन करेंगे और इस फॉर्म को हम करेंगे फिल जिसकी मदद से हमको Pabbly Connect में रिस्पॉन्स रिसीव हो। तो लेट्स से यहाँ पे मैं फर्स्ट नेम दे देता हूँ अभी एलेक्स, लास्ट नेम दे देता हूँ जॉन, ईमेल एड्रेस दे देते हैं for example Alex at the rate Pabbly dot com और यहाँ पे एक रैंडम फ़ोन नंबर दे देते हैं, ओके। फिर हम इधर क्लिक कर देंगे सबमिट वाली बटन पे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे शो हो रहा है thank you your submission has been received. तो यहाँ पे हमने एक फॉर्म फिल करा है जॉट फॉर्म में, बेसिकली हमने एक टेस्ट सबमिशन करा है। अब हम आ जाएंगे Pabbly Connect में, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमको एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमको webhook यूआरएल शो हो रहा है और उसके बाद हमको फॉर्म की आईडी मिल गई है और यहाँ पे जो फॉर्म का नाम था वो शो हो रहा है कॉन्टैक्ट फॉर्म और इधर पर हमको डिटेल्स रिसीव्ड हो गई हैं। एलेक्स उसका फर्स्ट नेम था, लास्ट नेम जॉन है, Alex at the rate Pabbly dot com और यहाँ पे एक रैंडम फ़ोन नंबर शो हो रहा है। बेसिकली वहाँ पे हमने डमी डिटेल्स फिल करी, एक टेस्ट सबमिशन करा और उसके बाद हमने वेबहुक की मदद से Pabbly Connect में रेस्पॉन्स रिसीव कर लिया। तो दोस्तों हमारे ऑटोमेशन के जो फर्स्ट स्टेप है वो हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। अब हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है कि हमको एक कॉन्टैक्ट क्रिएट करना है ActiveCampaign में और एक Registrant क्रिएट करना है gotowebinar में, ठीक है। मतलब वेबहुक के रेस्पॉन्स से हमको ये चीज़ करना है। तो वेबहुक रेस्पॉन्स तो हमने यहाँ पे कैप्चर कर लिया जॉट फॉर्म से। अब हम एक कॉन्टैक्ट क्रिएट करेंगे सबसे पहले ActiveCampaign में इन डिटेल्स के साथ। तो वो आप कैसे कर सकते हैं, इसके लिए आपको एक्शन स्टेप में आना है और इधर पर चूज़ एप्लीकेशन में आपको सर्च करना है ActiveCampaign, ओके। तो हम यहाँ पे सर्च करते हैं ActiveCampaign और नीचे से आपको ActiveCampaign चूज़ कर लेना है। उसके बाद एक्शन इवेंट में आपको चूज़ करना है क्रिएट अ कॉन्टैक्ट, क्लिक करना है कनेक्ट वाली बटन पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया जो बोल रहा है कनेक्ट ActiveCampaign अकाउंट। तो बेसिकली हमको यहाँ पे जो हमारा ActiveCampaign का अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है। आप सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ भी जा सकते हैं अगर आपने कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है। यहाँ पे आपको जो एग्जिस्टिंग कनेक्शन है वो यहाँ पे शो होते हैं। मैं यहाँ पे जा रहा हूँ ऐड न्यू कनेक्शन के साथ और इधर पर आप देख सकते हैं हमको एपीआई की डालना है और यूआरएल डालना है। तो एपीआई की आपको कहाँ से मिलेगी, तो नीचे हेल्प डेस्क में आपको डिटेल्स मिल जाएंगी। Log in your ActiveCampaign account, click on your settings tab on the left side bar area and select developers tab from the drop down menu, you will find the API key.
तो मैं आपको ले चलता हूँ ActiveCampaign पे और इधर पर सबसे पहले आपको जाना है सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे जो आपको लेफ्ट हैंड साइड पे दिखेगा, ठीक है। और उसके बाद आपको यहाँ पे जाना है डेवलपर वाले ऑप्शन पे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमको यूआरएल शो हो रहा है और की भी शो हो रही है एपीआई की, ठीक है। तो हम यहाँ से सबसे पहले कॉपी एपीआई की कर लेते हैं और सिंपली Pabbly Connect में आके इसको यहाँ पे कर देते हैं पेस्ट। इतना करने के बाद आपको यूआरएल भी डालना है, तो यूआरएल में नीचे लिखा है log in to your ActiveCampaign account, click on your settings tab on the left side by area and select developers tab. From the drop down menu you will find the URL. Provide the URL without HTTPS colon slash protocol. If you use URL in this example HTTPS pabbly one five three four six dot A P I dot com, then provide only this part pabbly one five three four six dot A P I U S dot com. मतलब आपको यहाँ पे जो एच टी टी पी एस वाला जो पार्ट है वो हटा देना है, ठीक है। तो हम वापस जाएंगे हमारे ActiveCampaign के अकाउंट में और इधर से हम यूआरएल में से बस इतना पार्ट कॉपी करेंगे, ठीक है। तो इस-, तो इसको मैंने यहाँ से कर लिया कॉपी और सिंपली Pabbly Connect में आके इधर पर कर देंगे इसको पेस्ट। ओके, आपको भी कुछ इस तरह ये पूरा प्रोसेस करना है, फिर आपको क्लिक करना है सेव वाली बटन पे। तो आप देख सकते हैं हमारा यहाँ पे जो कनेक्शन है वो बिल्ड हो गया है, मतलब ActiveCampaign का जो अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो गया है कनेक्ट। अब नीचे आप कुछ फील्ड्स देख सकते हैं जैसे कि email, first name, last name, phone. तो यहाँ पे हम एक एक करके डिटेल्स मैप करेंगे जिसकी मदद से हम कॉन्टैक्ट क्रिएट कर पाएँ ActiveCampaign में। मैपिंग बहुत सिंपल है दोस्तों, मैप कैसे करते हैं डेटा आइए जानते हैं। ये ईमेल वाली फील्ड में मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रीवियस स्टेप में जो रेस्पॉन्स हमको रिसीव हुआ वो रेस्पॉन्स हमको यहाँ पे शो हो रहा है। तो बेसिकली यहाँ पे क्या होता है कि जो भी प्रीवियस स्टेप में आप चीज़ें करेंगे वो आपको नेक्स्ट स्टेप में शो होती हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ईमेल वाली फील्ड में हम ये webhook response पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमको ये प्रीवियस रेस्पॉन्स पूरा शो हो रहा है यहाँ पे। तो ईमेल एड्रेस में हम ईमेल आईडी मैप कर देंगे, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं Alex at the rate pabbly dot com उसकी ईमेल आईडी है। फर्स्ट नेम हम मैप कर देंगे तो फर्स्ट नेम हमारे पास है जो कि है एलेक्स, लास्ट नेम है हमारे पास तो लास्ट नेम हम मैप कर देते हैं जो कि है जॉन। और उसके बाद फ़ोन नंबर वाली फील्ड में हम फ़ोन नंबर मैप कर देते हैं जो कि एक डमी फ़ोन नंबर हमको रिसीव्ड हुआ है, ये हमने फ़ोन नंबर मैप कर दिया। अब दोस्तों मैपिंग का इंपॉर्टेंस समझते हैं। बेसिकली जो भी डेटा हम यहाँ पे मैप कर रहे हैं इसका इंपॉर्टेंस क्या है। तो दोस्तों मैपिंग की मदद से आप हमेशा डायनेमिक रिस्पॉन्स जनरेट कर सकते हैं। वो कैसे वर्क करता है कि जब भी हमारा वर्क फ्लो रन होगा और जो भी डिटेल्स हमको प्रीवियस स्टेप में रिसीव होंगी तो वो वैल्यू भी हमको यहाँ पे रिसीव हो जाएंगी और ये वैल्यू यहाँ पे चेंज हो जाएंगी क्योंकि हम मैपिंग का इस्तेमाल कर रहे हैं। कोई भी चीज़ आप मैनुअली टाइप करेंगे तो वो हमेशा स्टैटिक रहेगी। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे फर्स्ट नेम में मैं कोई भी चीज़ मैनुअली टाइप करूँगा तो हर कॉन्टैक्ट के नाम जो फर्स्ट नेम होगा वो उसी नाम से शो होगा क्योंकि हम यहाँ पे मैनुअली टाइप कर देंगे। कोई भी चीज़ आप यहाँ पे मैप करेंगे तो उसकी मदद से आप हमेशा डायनेमिक रिस्पॉन्स जनरेट कर सकते हैं, इसलिए मैपिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। ये स्टेप का आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पे हमने हमारा डेटा मैप कर दिया, हम सिंपली क्लिक करते हैं save and send test request वाली बटन पे।
और आप देख सकते हैं हमको यहाँ पे एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया। Contact email Alex at the rate Pabblytues dot com show हो रहा है, phone number, first name, last name और कॉन्टैक्ट क्रिएटेड डेट और अपडेटेड डेट। तो कब वो कॉन्टैक्ट क्रिएट हुआ है वो हमको यहाँ पे डेट शो हो रही है। और उसके बाद यहाँ पे हमको कुछ कॉन्टैक्ट्स की अदर डिटेल्स रिसीव्ड हो गई हैं, ठीक है। तो दोस्तों इसका मतलब ये है हमने जो अभी तक का ऑटोमेशन बनाया है ये सक्सेसफुली वर्क कर रहा है, हमको एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया। आइए चेक करते हैं ActiveCampaign और ये देखते हैं कि ये person as a contact create हुआ है कि नहीं। तो मैं आपको ले चलता हूँ ActiveCampaign पे और यहाँ पे हम जाएंगे कॉन्टैक्ट वाले ऑप्शन पे। और जी हाँ दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं एलेक्स जॉन नाम का एक कॉन्टैक्ट यहाँ पे क्रिएट हो गया है। email एड्रेस है Alex at the rate Pabblytues dot com, यहाँ पे उसका रैंडम फ़ोन नंबर शो हो रहा है और आज है फर्स्ट सितंबर 2023, तो ये डेट भी हमको शो हो रही है। तो दोस्तों इस तरह आप कॉन्टैक्ट क्रिएट कर सकते हैं ऑटोमेटिकली ActiveCampaign में Pabbly Connect की मदद से। तो दोस्तों हमारे ऑटोमेशन की जो दो स्टेप हैं वो हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिए जो कि सक्सेसफुली वर्क कर रही हैं। अब हमारा ऑब्जेक्टिव ये भी है कि जब भी कोई न्यू webhook response आपको कैप्चर्ड हो तो उसकी मदद से आप gotowebinar में एक registrant भी क्रिएट कर लें। वो आप कैसे कर सकते हैं, तो इसके लिए आपको इधर पर ऐड एक्शन स्टेप करना होगा और उसके बाद आपको यहाँ पर चूज़ करना है gotowebinar. तो आप यहाँ पे सिंपली सर्च करें gotowebinar और नीचे से आपको gotowebinar चूज़ कर लेना है। ओके, एक्शन इवेंट में आपको चूज़ करना है क्रिएट registrant और क्लिक करना है कनेक्ट वाली बटन पे। ओके, तो यहाँ पे एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया जो बोल रहा है connect gotowebinar account. तो बेसिकली हमको यहाँ पे जो gotowebinar का अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है। यहाँ पे आप सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ भी जा सकते हैं अगर आपने आपका कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है। यहाँ पे आपको सेव्ड कनेक्शन शो होते हैं, प्रीवियस कनेक्शन जो आपने कर रखे हैं वो यहाँ पे शो होते हैं। मैं यहाँ पे जा रहा हूँ एड न्यू कनेक्शन के साथ और इधर पर आप देख सकते हैं हमको फ्रॉम टाइम डालना है और टू टाइम डालना है, ठीक है। तो फ्रॉम टाइम हमको in UTC format required during fetching your webinar list, example 2023 13 T 10 00 Z। Okay, तो आप इसको यहाँ से सबसे पहले तो हम इसको कर लेते हैं कॉपी। ओके, तो हमको इस फॉर्मेट में बेसिकली हमारा जो टाइम देना है वो इस फॉर्मेट में देना है। ओके, इधर पर हम चेंज करेंगे अभी वैल्यू, हम इसको बस इस फॉर्मेट को कॉपी कर लेते हैं। अब आपको इधर पर क्या करना है दोस्तों, फॉर एग्जांपल अगर मैं, मैं आपको ले चलूँ gotowebinar में, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अपकमिंग वेबिनार्स में एक वेबिनार है PHP course web developer course, ठीक है। बेसिकली ये कब स्केड्यूल है, सितंबर 4 2023, ठीक है। और यहाँ पे टाइम भी शो हो रहा है 10 A M to 11 A M I S T, जो कि इंडियन स्टैंडर्ड टाइम में शो हो रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे हमको इंडियन स्टैंडर्ड टाइम में नहीं मांग रहा है, हमको यहाँ पे यूटीसी फॉर्मेट में डालना है, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम यहाँ पे एक चीज़ कर सकते हैं कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं वेबिनार की डिटेल्स फेच करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे मैं फर्स्ट सितंबर से लेके टेन सितंबर की डिटेल्स फेच करना चाहता हूँ, ठीक है। तो इधर पर मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे इधर पर टाइम के लिए तो मैं आपको अभी बताऊँगा, इधर पर डेट हम ऐसा रख सकते हैं कि फॉर एग्जाम्पल 2023, ओके, और यहाँ पे हम मंथ कर देंगे नाइन्थ मंथ, सितंबर चल रहा है, और इधर पर हम कर देते हैं ज़ीरो वन। ओके, तो ज़ीरो वन से ज़ीरो टेन तक हम यहाँ पे डिटेल्स फैच करना चाहते हैं हमारे gotowebinar की। ओके, और यहाँ पे हम कर देते हैं टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री और इधर पर हम कर देते हैं ज़ीरो नाइन। इतना प्रोसेस हमने कर लिया है दोस्तों। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, आप यहाँ पे देख सकते हैं हमको इंडियन स्टैंडर्ड टाइम में टाइम शो हो रहा है, बट हमको यहाँ पे टाइम डालना है यूटीसी फॉर्मेट में। तो ये है, तो ये आप कैसे कर सकते हैं, आपको आपके ब्राउज़र में I S T to U T C converter डालना है, तो आपको वेरियस कन्वर्टर मिल जाएंगे। ठीक है, आप कोई सा भी ओपन कर लें। मैं यहाँ पे सेवी टाइम वर्ल्ड क्लॉक में काम कर रहा हूँ। तो इधर पर मैं क्या करूँगा, मेरा जो टाइम जोन है, बेसिकली मेरा जो टाइम है I S T में, इसको मैं कन्वर्ट करूँगा यू टी सी में। तो इधर पर आप देख सकते हैं टेन ए एम, तो हम यहाँ पे जो हमारा स्टार्टिंग टाइम है वो टेन ए एम का है, तो हम यहाँ पे टेन ए एम सेलेक्ट करते हैं और आप देख सकते हैं फोर थर्टी ए एम यहाँ पे हमको यू टी सी में शो हो रहा है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, Pabbly Connect में इधर पर टाइम चेंज कर देंगे, इधर पर हम कर देंगे ज़ीरो फोर और यहाँ पे हम कर देते हैं थर्टी। ओके, तो ये यू टी सी फॉर्मेट में हमने डाल दिया। उसके बाद हमको यहाँ पे इधर पर आप देख सकते हैं इलेवन ए एम है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो एंडिंग टाइम है उसको हम ले लेते हैं इलेवन ए एम का, और आप देख सकते हैं यहाँ पे फाइव थर्टी ए एम शो हो रहा है। ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको कर देंगे फाइव थर्टी, तो हम इधर पर कर देंगे ज़ीरो फाइव थर्टी। ओके, इस तरीके से आपको ये पूरा प्रोसेस करना है। और उसके बाद जब आप यूटीसी फॉर्मेट में आपका टाइम, डेट एंड टाइम डाल दें, तो उसके बाद आपको क्लिक करना है connect with gotowebinar। तो आपका जो कनेक्शन है वो यहाँ पे बिल्ड हो जाएगा। जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं, हमारा जो ऑथराइजेशन है वो यहाँ पे सक्सेसफुल हो गया। इसका मतलब ये है हमारा gotowebinar का जो अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो गया कनेक्ट। अब नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे वेबिनार भी शो होने लगा है, P H P course, web developer course. इस वेबिनार में हम Registrant को क्रिएट करना चाहते हैं। ठीक है, तो इधर पर अगर आपने और अपकमिंग वेबिनार्स होंगे तो आपको यहाँ पे Pabbly Connect में शो होंगे। यहाँ पे सिर्फ एक अपकमिंग वेबिनार है हमारे gotowebinar में, इसलिए यहाँ पे एक ही वेबिनार शो हो रहा है। ठीक है, अब हमको यहाँ पे डिटेल्स मैप करना है, जो हमने प्रीवियस स्टेप में डेटा मैप करा है, कुछ इस तरीके से हमको यहाँ पे डेटा मैप करना है, जो कि बहुत सिंपल है। आइए हमारी रिक्वायर्ड फील्ड जो है उसको हम मैप करते हैं। यहाँ पे हम फर्स्ट नेम मैप कर देते हैं। अब इधर पर आपको जो डेटा मैप करना है वो आपको प्रीवियस स्टेप से ही करना है, जो वेबहुक वाली स्टेप आपको रिसीव्ड हुई है, जो आपने रेस्पॉन्स कैप्चर करा है, उधर से ही आपको ये डेटा मैप करना है। तो हम फर्स्ट नेम देते हैं, फर्स्ट नेम है एलेक्स। उसके बाद लास्ट नेम हम मैप कर देते हैं, लास्ट नेम है जॉन। ओके, और इधर पर email एड्रेस भी हमको मांग रहा है, तो email एड्रेस हम दे देते हैं जो कि है Alex at the rate Pabbly dot com. यहाँ पे आप एड्रेस भी ऐड कर सकते हैं, सिटी भी मैप कर सकते हैं। अगर आपको प्रीवियस रेस्पॉन्स में ये डेटा रिसीव हुआ है तो आप यहाँ पे मैप कर सकते हैं, या आप मैनुअली भी चीज़ें डाल सकते हैं। ठीक है, इधर पर फ़ोन नंबर वाली फील्ड में हम फ़ोन नंबर भी मैप कर देते हैं। ओके, तो फ़ोन नंबर यहाँ पे हम रैंडम फ़ोन नंबर रिसीव हुआ था जो कि है ये हमने यहाँ पे मैप कर दिया।
मैपिंग की मदद से आप हमेशा डायनेमिक रेस्पॉन्स जनरेट कर सकते हैं, ये मैंने आपको प्रीवियसली बताया है, इसलिए मैपिंग बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। यहाँ पे हमने डेटा मैप कर दिया, हम सिंपली क्लिक करते हैं save and send test request वाली बटन पे और आप देख सकते हैं हमको यहाँ पे एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया, हमको Registrant की यहाँ पे रिसीव्ड हो गई है। ओके, ज्वाइन यूआरएल हमको रिसीव्ड हुआ है और स्टेटस है अप्रूव्ड और असेट में ट्रू शो हो रहा है। इसका मतलब ये है हमारा जो इंटीग्रेशन है, हमारा जो ऑटोमेशन है वो सक्सेसफुली वर्क कर रहा है। आइए चेक करते हैं gotowebinar में, ये देखते हैं कि ये person as a registrant create हुआ है कि नहीं। तो मैं आपको ले चलता हूँ gotowebinar पे और इधर पर मैं इस वेबिनार को ओपन करता हूँ और यहाँ पे हम जाएंगे रजिस्ट्रेशन वाले सेक्शन में और इधर पर हम इसको ओपन करते हैं टोटल Registrant में, ठीक है। और जी हाँ दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं एलेक्स जॉन नाम का एक Registrant क्रिएट हो गया gotowebinar में। email address है Alex at the rate pabblytues dot com और सितंबर 1 आज डेट है फर्स्ट सितंबर 2023 और यहाँ पे हमको टाइम शो हो रहा है, इस पर्टिकुलर टाइम पे ये Registrant क्रिएट हो गया है। तो दोस्तों कुछ इस तरह आप ये पूरा प्रोसेस कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से। ये बहुत ही सिंपल ऑटोमेशन है, इसमें कोई भी कोडिंग स्किल्स की ज़रूरत नहीं है। आइए समराइज़ करता हूँ कि इस पूरे ऑटोमेशन में हमने क्या करा है। तो इस पूरे ऑटोमेशन में ट्रिगर में हमने लिया है Webhook, ट्रिगर इवेंट में हमने लिया कैप्चर Webhook, एक्शन स्टेप में हमने लिया ActiveCampaign, एक्शन इवेंट में हमने लिया क्रिएट अ कॉन्टैक्ट और लास्ट एक्शन स्टेप में हमने लिया है gotowebinar और एक्शन इवेंट हमने लिया क्रिएट Registrant, जिसकी मदद से हमने यहाँ पे Registrant क्रिएट कर लिया gotowebinar में। सेकंड स्टेप में हमने लिया ActiveCampaign और क्रिएट अ कॉन्टैक्ट की मदद से हमने कॉन्टैक्ट क्रिएट कर लिया ऑटोमेटिकली ActiveCampaign में। तो दोस्तों कुछ इस तरह ये पूरा ऑटोमेशन काम करता है। यहाँ पे लिखा है इंस्टेंट, इसका मतलब ये है इंस्टेंटली हमको Pabbly Connect में रेस्पॉन्स रिसीव्ड होगा जब भी हमारा वर्कफ्लो रन होगा। मतलब ये हुआ कि जब भी कोई न्यू रेस्पॉन्स कैप्चर होगा हमको webhook by pabbly से, तो ऑटोमेटिकली एक कॉन्टैक्ट क्रिएट हो जाएगा ActiveCampaign पे और ऑटोमेटिकली एक Registrant क्रिएट हो जाएगा gotowebinar में। आइए इसको रियल टाइम में टेस्ट करते हैं। मैं आपको ले चलता हूँ इस फॉर्म पे और इस फॉर्म को मैं न्यू टैब में फिर से ओपन करता हूँ, ठीक है। तो हम यहाँ पे डमी डिटेल्स फिल करेंगे और ऑटोमेटिकली एक कॉन्टैक्ट क्रिएट हो जाएगा और एक Registrant क्रिएट हो जाएगा हमारी एप्लीकेशंस में, ठीक है। तो यहाँ पे हम डिटेल्स फिल करते हैं। लेट्स से यहाँ पे मैं नेम देना चाहता हूँ मैरी जॉन, यहाँ पे हम email एड्रेस दे देते हैं for example John at the rate pabblytues dot com. इधर पर मैं 1234 कर देता हूँ और यहाँ पे एक रैंडम फ़ोन नंबर अभी ऐड कर देते हैं। सबमिट पे क्लिक करेंगे और जी हाँ दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं thank you, your submission has been received. हमने यहाँ पे क्या करा, बस एक फॉर्म सबमिट करा है और webhook by pabbly की मदद से हमको Pabbly Connect में यहाँ पर रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो जाएगा क्योंकि हमारा वर्कफ्लो हमने बना लिया एक बार। अब ऑटोमेटिकली एक कॉन्टैक्ट क्रिएट हो गया होगा और एक Registrant क्रिएट हो गया होगा gotowebinar में और एक कॉन्टैक्ट क्रिएट हो गया होगा ActiveCampaign में। आइए चेक करते हैं। सबसे पहले मैं आपको ले जाता हूँ ActiveCampaign पे और यहाँ पे हम करते हैं रिफ्रेश। और जी हाँ दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं मैरी जॉन करके एक यहाँ पे कॉन्टैक्ट क्रिएट हो गया है। email एड्रेस है John one two three four at the rate pabblytues dot com. यहाँ पे एक रैंडम फ़ोन नंबर शो हो रहा है और ये फर्स्ट सितंबर 2023 को ये कॉन्टैक्ट क्रिएट हुआ है ऑटोमेटिकली। अब मैं आपको ले चलता हूँ gotowebinar पे और इधर पर हम रजिस्ट्रेंट्स वाले ऑप्शन पे जाके देखते हैं तो आप देख सकते हैं मैरी जॉन करके यहाँ पे एक Registrant भी क्रिएट हो गया ऑटोमेटिकली। ईमेल एड्रेस है John one two three four at the rate Pabbly dot com और यहाँ पे डेट एंड टाइम शो हो रहा है। तो दोस्तों कुछ इस तरह आप ये पूरा ऑटोमेशन कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल ऑटोमेशन है। अगर आप भी इस ऑटोमेशन पे काम करना चाहते हैं या इस वर्कफ्लो को बनाना चाहते हैं तो इस वर्कफ्लो की जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आप सेम वर्कफ्लो को क्लोन करके उस पर काम कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आपको इस वर्कफ्लो में कोई भी डाउट है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। Thank you.
यही नहीं दोस्तों, आप और भी इंटीग्रेशन बना सकते हैं Pabbly Connect की मदद से और आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पे। अगर आपकी कोई क्यूरीज हैं या कोई डाउट है तो आप हमको मेल कर सकते हैं forum at the rate Pabbly dot com पे। और अगर आपको कोई प्राइस रिलेटेड इशू है तो आप इस लिंक पे जा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.